Market supreme है, market में जो होता है हमेशा उसकी respect कीजिए, भाव भगवान है, मैं क्या बोल रहा हूँ, फरक नहीं पढ़ रहा, आप क्या सोचते फरक नहीं पढ़ता, कोई export क्या बोल रहा है, कोई फरक नहीं पढ़ता, पर जो market में हो रहा है, उससे आपको और हमें फरक पढ़ने वाला है, सिधा टेलिग्राम पर जाके, invest आज फरकल सर्च करिएगा, आपको ये चैनल मिल जाएगा, comment में मिना एक important point है, कई बार आपको fake, invest आज फरकल के नाम से चैनल बना ली जाते हैं लोगों के, और उन से comment आते हैं, fake और original के बीच में difference जानना हो, तो इस post को चेक आउट कर होने वाल है, जो invest आज पर कल के team की तरफ से आएगा, सबसे पहले, वहाँ पर एक verified mark रहेगा, YouTube की तरफ से, और secondly, वो सारे के सारे comments highlighted होने वाल है, अब चलते हैं, पहले section पर जिसका नाम है, Market Today, सबसे पहले, index के उपर नज़र डालते है, Sensex, Nifty, Bank Nifty, तीनों की तीनों लग है कि एकदम neutral है, आज की दिन कुछ हुआ ही नहीं, पर अगर आज की दिन आप market में participate करें, तो आपको पता चला होगी कितना कुछ drama आज की दिन market में हुआ है, mid cap index 1.05% negative है, advance decline ratio, obviously, आज की दिन का negative है, 470 के आसपर शेर advance हुए, जिसके against 1300 के आसपर शेर decline हुए, sectors की बात करे एक अच्छा bounce है, जो हमारी लिए important हो जाता है, US futures की बात करें तो सारे के सारे negative है, Dow Zones almost 100 point के आसपर negative है, Vicks 14.79 पे closing हुई है, काफी comfortable है, अब market के movement के उपर नसर डालते है, gap of opening हुई थी 15,756 की, लेकिन वो gap of opening sustain नहीं हो पाई, market ने dip बनाया, low बनाया अपना 15,450 का, और जै जितना भी low बना था, जितना भी correction था, सारा का सारा market ने close किया, और सारा का सारा cover करके अपने high के आसपास close किया, आज की दिन का high बना था 15,761 और आज की closing हुई है, 15,683 की, अपने low average traded price से काफी ज्यादा उपर हुई है, जो market के लिए positive हो जाता है, अगर आप member है और आपन box में apply होता है, nifty में भी apply हो जाता है, आपके सामने live example आज ही हुआ, पर एक चीज़ जहान रखेगा, जब भी आपका analysis सही हो, हो सकता है, पिशली एक बार सही हो, दस बार सही हो, सो बार सही हो, पर हमेशा market की respect कीज़ेगा, 100% time इस market में कोई भी सही नहीं होता, और यही एक सच है जो आपको हमें समझना ज़रूरी हो जाता है, analysis सही हुआ, profit हुआ, उसके लिए खुश होना is absolutely okay, but उसको ego मान लेना सबसे बड़ी गलती market में हो जाती है, आप चलते हैं next section पर जिसका नाम है FIIs and DIs Action FIIs और DIs ने किया काम साथ में, काम किया वो जो आपको और हमें है बहुत ही पसंद, और सबसे मज़दार बात यह है, FIIs की तरफ से usually purchase weekly expiry के दिन आती है, पहली बार ऐसा हुआ है कि weekly expiry के अगले दिन भी एक heavy amount की purchase हमें मिल रही है, 2600 करोस के उपर की purchase FIIs ने करी है, 450 करोस के आसपास की purchase DIs ने करी है, एक अच्छे amount की purchase हुई है, जो market के लिए काफी positive हो जाता है, अब चलते हैं, next section पर जिसका नाम है, viewers query, viewers query के section में सबसे पहले IPO की update लेते है, डूडला डेरी IPO की बात करें तो आप इदर चेकाउट कर सकते, QIB, 84 टाइम से ज्यादा over subscribe हुआ है, का 10.34 times over subscribe हुई है, almost हर एक 9 से 10 application में एक allotment हमें हाँ पर मिलने वाल है, listing इनकी इस IPO में जैसे कि हमारी पहली भी बात हुई, अच्छी expectations बनी विया, second बात करते है, comparatively तोड़े से poor IPO की जिसका नाम है Kim's IPO, आप इदर चेकाउट कर सकते है, QIB सिर्फ 5 times over subscribe हुआ है, NII category में जैसे कि हमारे कल की वीडियो में भी बात हुई थी, कि यहाँ पर HNI की तरफ से subscription आने में दिक्कत आ सकती है, क्योंकि यहाँ पर funding में दिक्कत है, और वैसा ही कुछ हुआ, NII category सिर्फ 1.89 times over subscribe हुआ, retail category 2.90 times subscribe हुआ, इस IPO में हर दो application पर एक allotment मिलने के chances बढ़ चुके, अब finally हमें पॉइंट कवर करने वाल है, अनुद जी की तरफ से, यह कोई question नहीं है, बट बड़ी ही interesting बात है, आप इसे चेक आउट कीजेगा, वैसे तो आप और हम market में dip का वेट करते हैं, बट जब market actually dip देता है, 20 day moving average पर जाके support लेता है, उस समय हमारी हिमत नहीं होती है, market में buy करने कि जब भी हम इस process को ठीक कर पाएंगे, हमारी success की journey शुरू हो जाएगी, अब चलते हैं next section पे जिसका नाम है stocks in focus, अगर अभी तक आपके अजीम आट नहीं है, तो description में DMAT अकाउंट openings और private channel पर जुढने का process मिल जाएगा, secret of money making batch का link भी आपको description में मिल जाएगा, वरना आप इधर ticket app पर check out कर सकते, SBI cards, देखिए ये आज के दिन काफी ज़्यादा pressure में था क्योंकि इसमें कुछ stake का transfer हो रहा था, पर important चीज समझेगा, सबसे पहले ये stock अपने 50-day moving average पर खड़ा है, second important point, जो बल डील हुई थी, उसकी price थी 1001, उसके उपर की closing आज के दिन इसने ये भी अच्छा है, medium term perspective के लिए अगर हम चाहें कि हम 10% के asperse return लेना चाहते हैं, यहां के level से ये काफी attractive होने वाला है, वैसे बात करी जाए तो 1050 के level पर भी काफी attractive था ये share, पर क्योंकि इसमें एक बल डील थी, जिसकी वैसे एक dip आ गया था, इसको मैंने personally use किया है, closing में क्योंकि ये BTSD trade के लिए अच्छा था, open for all free telegram पर भी आप सभी को बताने की कोशिश करी थी, काफी attractive होने वाला है, next important share, ये again एक medium term share है, एक ऐसा share है जिसको underestimate मत कीजेगा, usually क्या हो रहा है, ये higher level पर especially 720 के उपर बार-बार rejection face कर रहा है, पर इस बार अगर उपर गया तो 10% बढ़ जाएगा, time तो हमें देना ही पड़ेगा, अब चलते हैं, next section पर जिसका नाम है, general market trend, number of volume distribution days का count अभी भी 3 है, general market trend अब trend में, अब चलते है, final section पर जिसका नाम है, expectations from tomorrow's market, सबसे पहले call का इस्परेंटर 16,000, second high super interest 15,800 और third high super interest 16,500 पर जो resistance होगा, वो roughly 15,800 पर तो major है ही सही, उसी के साथ साथ कभी भी ये 15,800 वो cross करें, इस बार तो underestimate मत कीचेगा, support की बात करें तो put का high super interest 15,000, second high super interest 15,500 और third high super interest 14,500 पर important support 15,450 से 500 की range होने बाला है, bank nifty की बात करें तो bank nifty ने एक अच्छे support zone से bounce किया है, कभी भी 35,000 के level को cross करके उपर जाए, देखिए, वैसे तो 34,500 का level था important, उसको cross करके भी उपर sustain करें तो अच्छा हो जाता है, 35,000 को cross करके उपर जाए, तो काफी अच्छे momentum में bank nifty भी उपर retest हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा, जो हमें आज opportunity मिली थी, वो Monday को वापस मिल जाएगी, ऐसा नहीं होगा, Monday को market अच्छे रहने की पुरी-पुरी expectations है, अब market अपना धीरे-धीरे ऊपर नीचे होते वे, ऊपर की चर्णी पुरी कर सकता है, Monday को अच्छा market रहने की पुरी-प सर के साथ session हुआ था, live session आप में से काफी लोग attend नहीं कर पाया थे, क्योंकि seats limited थी, उसका पूरा का पूरा session, कल के दिन 8 बजे आप ही के channel invest आज पर कल पे update होने वाला है, one of the most interesting interview है, बहुत ही ज्यादा हमने detail में discussion किया, crypto currency पे almost 15 मिनट तक detail में जाकर discussion किया, positive का भी discussion किया, negative का भी discussion किया, किस तरीके से use करना है, उसका भी discussion किया, तो उस वीडियो को देखना मत बुलिएगा, happy investing and I will see you very soon.